नमस्कार बच्चों, मैं आपका हिंदी शिक्षक vice Rajput, Apex International School, Kargi Road, Kota से। आज मैं आपको पाठ छः शिष्टाचार पढ़ाने जा रहा हूँ। तो चलिए बच्चों, देरी ना करते हुए वीडियो प्रारंभ करते हैं। बच्चों, आज हम पाठ छः पढ़ेंगे शिष्टाचार। शिष्टाचार का मतलब होता है व्यवहार। बच्चों, मैं आपको पहले पढ़ाते जाऊँगा, साथ में व्याख्या भी कराते जाऊँगा। शेखर एक होशियार लड़का था, परंतु उसमें एक बुराई थी कि वह कहीं भी कहीं भी शैतानी करने लगता था। एक बार वह अपने चाचा जी के साथ शहर गया। वहाँ उनके चाचा जी को अपने मित्र से मिलना था। क्या हुआ बच्चों, शेखर नाम का एक लड़का बहुत ही बुद्धिमान था, परंतु उसमें क्या थी? बुराई थी। वो क्या करता था? शैतानी। शैतानी मतलब क्या होता है? हरकतें। एक बार वह अपने चाचा जी के साथ शहर गया और वह वह उनके चाचा जी को अपने क्या क्या करना था? अपने मित्र से मिलना था। इसके बाद क्या हो बच्चों, हम लोग आगे बढ़ते हैं। चाचा जी के मित्र के घर पहुँचते ही शेखर शैतानी करने लगा। सबसे पहले तो वह सोफे पर जूते पहन, पहने ही चढ़ गया। उसने सोफे का कवर उतार कर नीचे फेंक दिया और फिर पास ही रखी मेज पर कुछ कागज़ उठाकर इधर उधर फेंक दिए। चाचा जी ने इशारे से उसे रोकने का प्रयास भी किया, पर शेखर अनदेखा करते हुए शैतानी में जुटा रहा। इसके बाद बच्चों क्या हुआ, चाचा जी के मित्र के घर पहुँचते ही शेखर क्या करने शुरू कर दिया? शैतानी। शैतानी मतलब हरकतें। और सबसे पहले तो वह सोफे पर जूते पहनकर ही चढ़ गया और फिर उसने उसने सोफे का कवर उतार कर नीचे फेंक दिया। फिर वह उस रखी मेज पर कुछ कागज़ इधर उधर फेंक दिए और चाचा जी ने इशारा इशारा मतलब संकेत किया तो उसको रोकने रोकने का प्रयास भी किया, लेकिन शेखर उसको अनदेखा करते हुए शैतानी करने लगा, मतलब हरकतें करना ही लगा। घर लौटने पर शेखर के चाचा जी ने उसे समझाया, शेखर मेरे मित्र के घर तुमने मेरी बेइज्जती करा दी। यह बात सुनकर शेखर उदास हो गया। शेखर का उदास चेहरा देखकर चाचा जी को दया आ गई। वे बोले, बेटा मैं तुम्हारा तुम्हें डांटना नहीं चाहता था, लेकिन जब तुम किसी अपरिचित या मेहमान से मिले हो तब शिष्टाचार का ध्यान रखा करो, नहीं तो सारे परिवार की बेइज्जती हो जाएगी। अब क्या हुआ बच्चों, जैसे ही शेखर और शेखर के चाचा जी घर पहुँचे तो शेखर को उसके चाचा जी ने डांटना शुरू कर दिया कि मैं तुमने मेरे मित्र के यहाँ मेरी बेइज्जती करा दी। यह बात सुनकर शेखर क्या हो गया, दुखी हो गया। उदास मतलब दुखी। और शेखर का उदास चेहरा देखकर चाचा जी को क्या आ गया, दया आ गई। और वे बोले, बेटा मैं तुम्हें डांटना नहीं चाहता था, लेकिन जब तुम किसी अपरिचित या मेहमान से मिले तो क्या करो, अपरिचित या और, और मेहमान मतलब अतिथि से मिले तो उसको शिष्टाचार का भी ध्यान रखा करो, नहीं तो सारे परिवार की क्या होगी, बदनामी, बेइज्जती मतलब बदनामी होगी। चाचा जी की बातें से शर्मिंदा होकर शेखर ने पूछा, चाचा जी शिष्टाचार क्या है? अब क्या हुआ बच्चों, चाचा जी की बातों को सुनकर शर्मिंदा होकर लजाते हुए क्या बोला शेखर ने कि शिष्टाचार क्या है।
चाचा जी ने प्यार से समझाते हुए उसे बताया, बेटा, दूसरों के साथ किया गया अच्छा व्यवहार ही शिष्टाचार कहलाता है। अब इसके बाद चाचा जी ने क्या किया? बताया कि दूसरों से प्यार से किया हुआ बात ही क्या है और अच्छा व्यवहार ही क्या है, शिष्टाचार है। तो मैं अच्छा व्यवहार कैसे करूँ? शेखर ने उत्सुकता से पूछा। तो उसके बाद शेखर ने क्या कहा, मैं अच्छा व्यवहार किस प्रकार करूँ, आप ही बताइए। चाचा जी बोले, देखो बेटा, जब तुम किसी से मिलो तो उसे नमस्ते करना मत भूलो। कल तुमने मेरे मित्र को नमस्ते भी नहीं किया और बिना कुछ कहे उसके घर से वापस भी आ गए। और उसके बाद चाचा जी क्या बोला, देखो बेटा, जब किसी से आप मिलो तो क्या करना चाहिए, नमस्कार करना नहीं भूलना चाहिए। और तुम कल मेरे मित्र के यहाँ गए थे और बिना नमस्कार किए वहाँ से वापस आ गए। शेखर को अब अपनी गलती का एहसास हो रहा था। चाचा जी ने आगे बताया, बातचीत करते समय भी हमें बहुत सी बातों का ध्यान रखना चाहिए। यदि कोई तुम्हें कुछ दे तो उसे धन्यवाद कहना चाहिए। कभी भी ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए जो दूसरों को बुरा लगे। हमें अच्छी तरह सोच विचार कर ही बोलो। बात बातें करते समय केवल अपनी ही बात मत कहो, बल्कि दूसरों को भी सुनो। दूसरे से निजी, उनकी निजी बातों मत पूछो। दूसरे से दुख में सहानुभूति प्रकट करो। अगर जरा सी भी गलती हो जाए तो माफ़ी मांगना मत भूलो। अब इसके बाद क्या हुआ बच्चों, शेखर ने कहा कि हम अपनी गलती का एहसास हो रहा था और वह चाचा जी को क्या बताया कि बातचीत करते समय भी हमें दूसरे से बातों, दूसरी की बातों भी ध्यान रखना चाहिए। कौन बोल रहा है? उनके चाचा जी। यदि कोई तुम्हें कुछ दे तो हमें धन्यवाद कहना चाहिए। कहीं भी ऐसी बातें नहीं करना चाहिए जो दूसरों को खराब लगे, बुरा लगे मतलब खराब लगे। हमें अच्छी तरह ही सोच विचार करके ही बात करनी चाहिए। बातें करते समय केवल अपनी ही बातें नहीं कहना चाहिए, बल्कि दूसरों के बात भी सुनना चाहिए और दूसरों से निजी बातें नहीं पूछना चाहिए। दूसरों को दुख में सहानुभूति प्रकट करना चाहिए। अगर जरा सी भी गलती हो जाए तो माफ़ी मांगना चाहिए। और चाचा जी, हमारे यहाँ कोई मेहमान आए तो शेखर ने पूछा, अगर तुम्हा, तुम्हारे यहाँ अतिथि आए तो खुशी से मुस्कुराते हुए उनका स्वागत करो, उन्हें उचित स्थान में बैठाओ और उनकी अच्छी तरह सेवा सत्कार करो। अतिथि के साथ खाना खाते समय हमेशा इस बात का ध्यान रखो कि पहले अतिथि को भोजन मिलना चाहिए, बाद में खाना खाओ। अतिथि से पहले भोजन करना शिष्टता के अंतर्गत आता है। उसके बाद शेखर अपने चाचा जी से पूछ रहा है कि अगर हमारे यहाँ कोई अतिथि आते तो उससे किस प्रकार व्यवहार करना चाहिए। तो उनके चाचा जी ने कहा कि अगर कोई अतिथि आता है तो उसके साथ मुस्कुराते हुए बात करना चाहिए, स्वागत करना चाहिए और उचित स्थान पर बैठाना चाहिए, अच्छी तरह सेवा करना चाहिए। अतिथि के साथ खाना खाते समय, खाना खाते समय हमेशा इस बात का ध्यान रखें कि पहले अतिथि को भोजन करना चाहिए, फिर बाद में खुद खाना चाहिए। अतिथि से पहले भोजन करना अशिष्टता के अंतर्गत आता है। शिष्ट मतलब सभ्य होता है। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं।
जब भी तुम दूसरों के यहाँ जाओ, तब पहले दरवाजे पर लगी घंटी बजाओ और घर के लोगों द्वारा अंदर बुलाने पर ही प्रवेश करो। यहाँ वहाँ कोई भी ऐसा कार्य मत करो जो दूसरों को बुरा लगे। अब उसके चाचा जी फिर से बता रहे हैं कि जब कभी दूसरे के यहाँ जाओ तो दरवाजे पर लगी घंटी बजाना चाहिए और जब घर के लोग बुलाएं तभी अंदर आना चाहिए। वहाँ कोई भी ऐसा कार्य मत करो कि दूसरों को खराब लगे, बुरा लगे मतलब खराब लगे। वहाँ का कोई भी सामान कभी मत छेड़ो और यदि कोई सामान देखना भी चाहो तो घर के मालिक से विनयपूर्वक अनुमति अवश्य लो। अगर तुम किसी से कोई वस्तु लो तो उस समय लौटाना कभी मत भूलो। समझ गए। अब उसके बाद क्या हुआ बच्चों, उनके चाचा जी समझा रहे हैं, जब कभी किसी के यहाँ जाओ तो किसी भी कोई भी सामान को नहीं छूना चाहिए और सामान अगर देखना भी चाहो तो घर के जो मालिक हैं उससे विनयपूर्वक आपको अनुमति मतलब आज्ञा ले लेनी चाहिए और अगर किसी से कोई वस्तु लो तो उस पर लौटाना भी नहीं भूलना चाहिए। समझ गए कहकर उनके चाचा जी समझा रहे हैं। इसके बाद बच्चों आगे बढ़ते हैं। हाँ चाचा जी, ये सारी बातें हमेशा ध्यान में रखूंगा। यदि शिष्टाचार से जुड़ी और भी बातें हो तो शेखर ने पूछा। अब उसके बाद बोला कि बच चाचा जी मैं ये सब बातें याद रखूंगा, लेकिन इससे जुड़ी और कुछ बातें हैं तो बताइए। चाचा जी बोले, हाँ कुछ और भी जरूरी बातें हैं जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। जैसे अगर कहीं तुम्हें मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा तथा गिरजाघर आदि धार्मिक स्थानों पर जाना पड़े तो वहाँ के नियमों का पालन करना चाहिए। सभी धार्मिक स्थानों के नियमों का पालन कर हम उन धर्मों के प्रति आदर व्यक्त करते हैं। हमेशा ध्यान रखो कि किसी भी धार्मिक स्थानों को ठेस ना पहुँचे। इसके बाद चाचा जी और कुछ समझा रहे हैं उनकी जरूरी बात जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। जैसे हम अगर किसी मंदिर, मस्जिद, गुरुद्वारा, गिरजाघर आदि धार्मिक स्थान जाना पड़े तो वहाँ के नियमों का भी पालन करना चाहिए। सभी धार्मिक स्थान पर नियम पालन कर हम उन धर्मों के प्रति आदर व्यक्त करते हैं। हमेशा ध्यान रखना चाहिए कि धार्मिक भावना को ठेस ना पहुँचे किसी की धार्मिक भावना पर। मंदिर हिंदुओं का पवित्र स्थान है, मस्जिद मुसलमानों का, गुरुद्वारा सिखों का और गिरजाघर ईसाई धर्म के लोगों का। बच्चों इसके बाद आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय पर्वों के बारे में तुम जानते ही हो। इन पर्वों को मनाने के अपने नियम होते हैं जिनका पालन करना अनिवार्य है। जब भी राष्ट्रगान गाया जाए तो सावधान की मुद्रा में खड़ा होना चाहिए। जो बच्चे शिष्टाचार के नियमों का पालन करते हैं वे शिष्ट कहलाते हैं। जिस शिष्ट बच शिष्ट बच्चों से सभी प्यार करते हैं क्योंकि वे सभी को अच्छे लगते हैं। बच्चों इसके बाद आगे बढ़ते हैं। राष्ट्रीय पर्वों के बारे में आप आप सभी लोग तो सुना ही होंगे। इन सभी इन पर्वों पर मनाने के अपने नियम होते हैं जिनका पालन करना अनिवार्य होता है। जब भी राष्ट्रगान गाया जाता है तो सावधान की मुद्रा में ही खड़ा होना चाहिए और वे सब बच्चे शिष्टाचार के नियम का पालन करते हैं, वे शिष्ट कहलाते हैं। शिष्ट मतलब सभ्य। और शिष्ट बच्चों से भी सभी प्यार करते हैं। और क्या कह रहे हैं बच्चों के शिष्ट बच्चों से ही सभी प्यार करते हैं क्योंकि ये सभी को अच्छे लगते हैं।
जी चाचा जी, अब मैं इन सभी बातों को ध्यान रखूँगा और एक शिष्ट बच्चा बनकर दिखाऊँगा, शेखर ने बहुत उत्साह से कहा। उसके बाद उन शेखर ने अपने चाचा जी से कहा कि मैं अच्छे बच्चे बनकर ही दिखाऊँगा, मैं सभ्य, शिष्ट मतलब सभ्य। और शेखर ने बहुत सी उत्साह से कहा। बच्चों, इसके बाद लास्ट पैराग्राफ पढ़ते हैं। उसकी ऐसी बातें सुनकर चाचा जी बहुत ही खुश हुए और उन्होंने उसकी पीठ थपाते हुए शाबाशी दी। और ऐसा बात सुनकर उनके चाचा बहुत प्रसन्न हुए, उनको पीठ थपथपाकर उनको प्रेरणा प्रदान किया। बच्चों, इसके बाद आप क्या करेंगे, शब्दार्थों को कॉपी में नोट करते जाएँगे। इसके बाद हम लोग आगे बढ़ते हैं अभ्यास की ओर। अभ्यास का मौखिक प्रश्न। प्रश्न पहला, किसी से मिलने पर सबसे पहले क्या करना चाहिए? उत्तर पहला, किसी से मिलने पर सबसे पहले नमस्ते करना चाहिए। प्रश्न पहला, किसी से मिलने पर सबसे पहले क्या करना चाहिए? उत्तर पहला, किसी से मिलने पर सबसे पहले नमस्ते करना चाहिए। प्रश्न दूसरा, दूसरों के दुख में हमें क्या प्रकट करना चाहिए? उत्तर दूसरा, दूसरों के दुख में हमें सहानुभूति प्रकट करना चाहिए। प्रश्न दूसरा, दूसरों के दुख में हमें क्या प्रकट करना चाहिए? उत्तर दूसरा, दूसरों के दुख में हमें सहानुभूति प्रकट करना चाहिए। प्रश्न तीसरा, गलती हो जाने पर हमें क्या करना चाहिए? उत्तर तीसरा, गलती हो जाने पर हमें माफी मांगना चाहिए। प्रश्न तीसरा, गलती हो जाने पर हमें क्या करना चाहिए? उत्तर तीसरा, गलती हो जाने पर हमें माफी मांगना चाहिए। प्रश्न चौथा, यदि कोई आपको कुछ दे तो उसे क्या कहना चाहिए? उत्तर चौथा, यदि कोई आपको कुछ दे तो उसे धन्यवाद कहना चाहिए। उत्तर चौथा, यदि सॉरी प्रश्न चौथा, यदि कोई आपको कुछ दे तो उसे क्या कहना चाहिए? उत्तर चौथा, यदि कोई आपको कुछ दे तो उसे धन्यवाद कहना चाहिए। ख, निम्नलिखित प्रश्नों को उत्तर लिखिए। प्रश्न पहला, अतिथियों के आने पर हमें क्या करना चाहिए? उत्तर पहला, अतिथियों के आने पर हमें तो खुशी से मुस्कुराते हुए उनका स्वागत करो, उन्हें उचित स्थान पर बैठाओ और उनका अच्छी तरह सेवा सत्कार करो। प्रश्न पहला, अतिथियों के आने पर हमें क्या करना चाहिए? उत्तर पहला, अतिथियों के आने पर हमें तो खुशी से मुस्कुराते हुए उनका स्वागत करो, उन्हें उचित स्थान पर बैठाओ और उनका अच्छी तरह सेवा सत्कार करो। प्रश्न दूसरा, दूसरों के घर जाने पर हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? उत्तर दूसरा, दूसरों के घर जाने पर हमें सबसे पहले दरवाजे पर लगी घंटी बजाओ और घर के लोगों के द्वारा अंदर बुलाने पर ही प्रवेश करो। वहाँ कोई भी ऐसा कार्य मत करो जो दूसरों को बुरा लगे। प्रश्न दूसरा, दूसरों के घर जाने पर हमें किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? उत्तर दूसरा, दूसरों के घर जाने पर हमें सबसे पहले दरवाजे पर लगी घंटी बजाओ और घर के लोगों द्वारा अंदर बुलाने पर ही प्रवेश करो। वहाँ के कोई भी ऐसा कार्य मत करो जो दूसरों को बुरा लगे। प्रश्न तीसरा, धार्मिक स्थानों पर क्या करना चाहिए? उत्तर तीसरा, धार्मिक स्थानों पर जाना पड़े तो वहाँ के नियमों का पालन करना चाहिए। सभी धार्मिक स्थानों के नियमों का पालन कर हम उन धर्मों के प्रति आदर व्यक्त करते हैं। प्रश्न तीसरा, धार्मिक स्थानों पर क्या करना चाहिए?
उत्तर तीसरा, धार्मिक स्थानों पर जाना पड़े तो वहाँ के नियमों का पालन करना चाहिए। सभी धार्मिक स्थानों के नियमों का पालन कर हम उन धर्मों के प्रति आदर व्यक्त करते हैं। प्रश्न चौथा, राष्ट्रीय पर्वों पर किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? उत्तर चौथा, राष्ट्रीय पर्वों पर हमें सावधान की मुद्रा में खड़ा होना चाहिए। जो बच्चे शिष्टाचार के नियमों का पालन करते हैं, वे शिष्ट कहलाते हैं। प्रश्न चौथा, राष्ट्रीय पर्वों पर किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? उत्तर चौथा, राष्ट्रीय पर्वों पर हमें सावधान की मुद्रा में खड़ा होना चाहिए। जो बच्चे शिष्टाचार के नियमों का पालन करते हैं, वे शिष्ट कहलाते हैं। ग, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थान भरिए। शिष्टाचार, परिवार, सोच विचार, स्वागत। पहला, तुम्हारे व्यवहार सारे खाली स्थान की बेइज्जती करा सकता है, परिवार। पहला का उत्तर होगा बच्चों, परिवार। दूसरा, अच्छा व्यवहार ही खाली स्थान कहलाता है, शिष्टाचार। दूसरा में आएगा बच्चों, शिष्टाचार। तीसरा, हमेशा खाली स्थान का ही बोलो, सोच विचार। तीसरा में उत्तर आएगा बच्चों, सोच विचार। चौथा, अतिथियों का खाली स्थान से खुशी करो, स्वागत। चौथा में क्या आएगा बच्चों, स्वागत। घ, सही उत्तर पर सही का चिन्ह लगाइए। पहला, शेखर किसके साथ शहर गया? पिताजी के, माम, दूसरा मामा जी के, तीसरा चाचा जी के। उत्तर इसमें आएगा चाचा जी। दूसरा, दूसरों से कैसी बातें नहीं पूछनी चाहिए? सामाजिक, निजी, आर्थिक। उत्तर आएगा इसमें बच्चों, निजी। इसी के साथ बच्चे मैं अपनी वाणी को यहीं पे विराम देता हूँ। नमस्कार, अगले मिलते हैं अगले वीडियो पर।